नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है फलादेश करने में, जिसका नाम है ग्रह युद्ध। इसकी ज़रूरत क्यों है और इससे हमें क्या लाभ हो सकता है? देखिए, इससे हमें क्या लाभ हो सकता है उसके बारे में पहले बात करते हैं। जब हम अपनी जन्म कुंडलियों में देखते हैं कि दो ग्रह एक साथ किसी भाव में बैठे हैं और उनके डिग्री का अंतराल कम है, तो वो दोनों ग्रह मिलकर एक युति बनाते हैं। कई बार हम देखते हैं कि इनमें से एक ग्रह शुभ है और एक ग्रह अशुभ है। जैसे कि आपके सामने स्क्रीन पे एक जन्म कुंडली है, उसके अंदर गुरु और केतु बैठे हैं। गुरु एक शुभ ग्रह है, केतु एक अशुभ ग्रह है। इन दोनों की युति से गुरु चंडाल दोष बनता है। अब केतु अशुभ ग्रह है तो क्या केतु जो है, अब ये किसी भी भाव में बन सकता है आपकी जन्म कुंडली में। तो आप ये नहीं लीजिए कि भाई मैंने सिक्स हाउस में लिया है तो वो आपकी जन्म कुंडली में किसी भी भाव में बने, उसको आपको एनालिसिस करने का तरीका देखना है इस वीडियो के माध्यम से। तो केतु एक अशुभ ग्रह है। अब केतु अपनी अशुभता को ऊपर इतना हावी हो जाएगा कि, कि गुरु के शुभ परिणामों को वो दबा देगा या फिर उसके लाभ नहीं आने देगा। यानी कि इन दोनों जो ग्रह हैं इसमें, या गुरु इतना ताकतवर होगा कि केतु को दबा देगा, तो इन दोनों ग्रहों में क्या एक ग्रह युद्ध होगा। और इस ग्रह युद्ध के बाद कौन सा ग्रह जीतेगा वो सबसे इंपॉर्टेंट है। यानी कि जब आपके सामने ऐसी कोई सिचुएशन, ऐसी कोई जन्म कुंडली आ जाती है तो उसमें आप ये कंफ्यूजन हो जाते हो कि भाई दोनों ग्रह एक साथ है, क्या केतु परिणाम देगा, क्या गुरु परिणाम देगा। तो उसको हम इस तरह से एनालाइज करते हैं। मान लीजिए कि केतु की दशा है और केतु यहाँ पे जो है हावी है, तो आपको बहुत बुरे परिणाम मिलेंगे। अब मान लीजिए कि गुरु की दशा है और केतु उस पर हावी है, तो इसका मतलब कि गुरु के अंदर, गुरु की दशा के अंदर वो परिणाम नहीं आएंगे जिसकी हमने उम्मीद लगा रखी है। तो इन सब जो कैलकुलेशन है उसको कैसे करते हैं, बारीकी से सीखते हैं। सबसे पहले मेरा ये जो YouTube चैनल है shivay astrologer, आप इसे सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें, क्योंकि मैंने अपने इस YouTube चैनल में प्रैक्टिकल वीडियोस बनाए हैं और 600 से भी अधिक वीडियोस हैं जिनको आप देख के बहुत अच्छी तरह से ज्योतिष सीख सकते हो। तो हम सबसे पहले इन दोनों की ग्रहों की डिग्री देख लेते हैं। देखिए केतु यहाँ पे क्या है, 22 डिग्री का हस्ता नक्षत्र में जो चंद्रमा का है, और चौथा चरण है यहाँ पे। गुरु यहाँ पे क्या है, 21 डिग्री का और चौथा चरण है हस्ता नक्षत्र में। गुरु 21.51 डिग्री का, यानी कि वो 22 डिग्री की तरफ जा रहा है, और जो केतु है वो भी 22 डिग्री और 20 मिनट का है। तो यानी कि दोनों के अंदर 1 डिग्री का अंतराल है। इसका मतलब कि इन दोनों में ग्रह युद्ध हो रहा है। अब गुरु जन्म कुंडली का एक शुभ ग्रह है, केतु एक अशुभ ग्रह। अब इन दोनों की युति में कौन जीतेगा? अगर शुक्र को देखते हैं तो वो 5 डिग्री जो है वो उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र में है, सूर्य के नक्षत्र में, तो इसका हमें कोई मतलब नहीं है। तो अब इन दोनों ग्रहों में गुरु जो चंडाल दोष बना है उसमें कौन हावी हो रहा है? गुरु चंडाल दोष में क्या केतु हावी हो रहा है या फिर गुरु हावी हो रहा है? इसको कैसे देखेंगे? राइट क्लिक करेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे देखेंगे तो ये आता है ग्रह युद्ध। अब ये देखिए प्लानिटरी वॉर्स, ग्रह युद्ध। तो केतु यहाँ पे क्या है, विन के ऑप्शन में केतु जीत रहा है और गुरु हार रहा है। इसका मतलब क्या है कि गुरु चंडाल दोष अशुभता की ओर जा रहा है और जो आपका केतु है वो जीत चुका है। इसका मतलब कि जो परिणाम हमें चाहिए और जो गुरु से चाहिए, जैसे कि भाग्य, विदेश यात्रा, पिता से सुख, पिता का व्यापार, उसमें कहीं ना कहीं अड़चने जबरदस्त आनी शुरू हो जाएगी। और देखिएगा, क्योंकि अगर आप इस चीज़ को देखोगे तो नवम घर जो है हमारे पिता का और भाग्य का होता है, जहाँ का मालिक है गुरु, उसके अंदर सर्वाष्टक वर्ग में तेईस बिंदु है। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये भाव कटा है, कहीं ना कहीं इस भाव पे चोट लगी है। अगर आप गुरु के बिनाष्टक वर्ग में जाएंगे तो गुरु ने यहाँ पे चार बिंदु दिए, जबकि गुरु के यहाँ पे चार बिंदु देना बहुत कम है, क्योंकि बिनाष्टक वर्ग में गुरु एक ऐसा ग्रह है जो नौ तक बिंदु दे सकता है और उसने चार दिया है। इसका मतलब, और 56 जो है इसके हाईएस्ट बिंदु होते हैं, तो जिसमें से चार बिंदु का मतलब होता है कि कोई बहुत अच्छा नहीं है। तो इसका तात्पर्य हम ये कहेंगे कि ये जो Planetary war हुआ है उसके अंदर आपका जो रिजल्ट लिया है वो केतु ने लिया, केतु जीता है। केतु जीता है, इसका मतलब क्या है कि जातक को हमेशा कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो या कहीं भी, भी हो, दिक्कतें देगा केतु। यानी कि ये गुरु चंडाल दोष काफी हावी हो चुका है। अगर यहाँ पे गुरु जीत जाता तो इसका मतलब ये गुरु चंडाल दोष तो बनता, लेकिन इतना हावी नहीं होता और यहाँ पे हमें उससे छुटकारा मिलता और हमें लाभ मिलता। यानी कि केतु के अशुभ परिणाम न मिलके हमें भाग्य के और ऐसे परिणाम मिलते। तो आप अपनी जन्म कुंडलियों में या किसी भी व्यक्ति की जन्म कुंडली में जब आप इस तरह से इसको देखते हो तो ये आप जरूर अप्लाई करें कि दोनों ग्रहों की जो युतियां हैं उसमें कौन सा ग्रह, और ये कब होता है, ये जब ग्रह एक साथ एकदम विद इन डिग्री पे आते हैं तो इसका ज़्यादा रिजल्ट आता है। तो आप अपनी जन्म कुंडली में इसको जरूर लगाएं तो आपको लाभ होगा। तो ये ग्रह युद्ध के ऊपर एक छोटा सा वीडियो था, आप जरूर इसको अप्लाई करें, आपके फलादेश में निखार आएगा। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।